खबरों के निश्पक्ष विश्लेशन के लिए सब्सक्राइब करें जन्तंत्र टीवी एंड प्रेस दा बेल आइकन नेवर मिस एनी अपडेट कि तियोहार की शुरुवात होगी तो शायद व्यापार वापस पट्री पर आ जाए व्यापारी ये भी मानते हैं कि भारत चीन सीमा पर चल रहे विवाद की वज़े से चीनी सामानों की सेल बिलकुल खत्म हो गई ऐसा क्या है दिल्ली के बाजारों का हल इसका जाइजा लिया हमारे सही होगी इंदर सेन यादव ने देखिए इस वक्त हम मौझूद है राधधानी दिल्ली की सबसे पुरानी मार्केट सदर बाजार में और आप देख सकते हैं सदर बाजार में भीड भाड हलके फुल की देखने को मिल रही है जब हमने यहां के लोगों से बातचीत करी तो पता चला कि कोरोना संकट की वज़े से जो पहले से मार्केट है वो काफी ज़ादा डाउन है अगर हम बात करें जो यहां पर दुकानदार हैं आप देख सकते हैं यहां पर बेच रहे हैं, इन से पूछते हैं, जो दिये हैं स्वदेशी हैं यहीं पर बने हुए हैं, इनकी डिमांड है या पहले से बहुत कम है? बहुत कम है पहले से पोज़ जाते हैं तो पहले से जो बराव था वो वाराव हाई नहीं इककर गिराख आता है पिल्कल आप साफ तोर से देख सकते हैं कोरोना का जो एफेक्ट है वो अभी भी बादारों पर देखने को मिल रहा है और साफ तौर पर आप ये दुकान देख सकते हैं इस दुकान में जो कुछ भी आप देख रहे हैं सब कुछ इंडिया का बना हुआ है लेकिन जो दुकान के मालिक हैं उनका साफ तौर सी ये कहना है कि जो भी लोग यहां पर खरीदारी करने के लिए है भो लोग पूच रहे हैं कि आप जो समान बेच रहे हैं वो इंडिया का बना हुआ है या फिर चाइना का बना हुआ है चलते हैं अंदर सीधा तंग गलिया सदर बाजार की और आप देख सकते हैं यहां पर भीडबार बहुत है लेकिन शायद मार्केट में काम नहीं है हमारे साथ बातचीत करने के लिए भी बहुत सारे लोग यहां पर मौजूद है अगर हम बात करें मार्केट में कोरोना का जो असर है किस तरह से देखने को मिल रहा है करोना का असर यह असर दिख रहे हैं यहां तो ऐसा हो जाता है दुपैर के टैम में जैसे कर्फ्यू लगा होते हैं अब दिवाली को देखो आप सिरफ दस से बीस दिन रह गए हैं लगी नी रहा कि दिवाली आ रही है जो है शाबला जी अगर बात करें जब कोरोना नहीं था देश में तो हर साल दिवाली पर अगर यहां कोई आता था तो पैर रखनी की जगह नहीं होती थी अब जो आप लोग काम कर रहे हैं तो डिमांड किस तरह की आरी है मार्केट से जो लोकल वेंडर्स हैं उनकी तरफ से किस की दिमांड आ रही है पहले से जादा है या पहले से बहुत कम है मतलों डिमांड आएज कहां से लोग अब ध्यान जो है सारा करोना वेरस की तरफ लगाउ से तो लोगां अब दैकर में दो जब्लाने मंदिर में चले जब जहां पैर रखने के जगए नहीं होती थी आजए पर देटी बोडों है इस तारि देखिए को रोना संकट को असर है कि अधार ओपर भी देखने को मिल रहा है आप तीजिक का काम है और किस तरह से आप देख रहे हैं कोरोना संकट के दौरान कैसी सेल वगेरा है आपकी हमारा स्कूल बैक्स का गाम है और शायद स्कूल इंडस्ट्री कैसी इंडस्ट्री है जो करोना में सबसे ज्यादा इफेक्टेड है क्योंकि कोई भी बेरेंट्स अपने बच्चों को पर हम तो यह सोचते हैं कि इतने सालों से हमारे फादर दादा सब काम करते है आज गौश्मेंट हमें क्या बेनिफिट देती है मेरी उमर 30 साल है मेरे को आज 12 साल तो गौश्मेंट को टेक्स देते वे हो गए और मैं हाईली टेक्स पेर आदमी हूं और लेकिन हमें उन नुकसान का काम है परिशानी आता है चावड़ा जी एक चीज और हमने अभी दिली में देखी मैं ग्राउंड जीरो पर अक्सर मौजूद रहता हूं फिक्स चार्जेस जो बिजली के हैं कॉमर्शल चीजों पर वो फिक्स चार्जेस भी लगे हुए आ रहे हैं विजली के दिली सरकार को आपको क्या लगता है उसमें रियायत देनी चाहिए क्योंकि सदर बजार राधधनी दिली की सबसे पुरानी बजारों में से एक है तो ऐसे में क्या लगता आपको फिक्स चार्जेस के उपर रियायत देनी चाहिए फिक्स चार्ज के उपर भी और जो यह नह कर रहे हैं लेकिन आप मिटर्चेंज क्यों खर एं की मोथ वे Stephanie K कि आज आप होस्पिटलों में चले जाओ वहाँ भी डॉक्टर जो हैं बिल्कुल लिहाजी कि डॉक्टर अच्छे हैं लेगे कई डॉक्टर ऐसे हैं कि वह लिहाजी निहीं कर रहे हैं कि बंदा कौन है क्या है गरीब है अमीर है उन्होंने एक जासा हिसाब सबका बना रखा है इस बात का मैं बहुत अफसोस है फैसलिटी है नहीं और लूट मार कर रखी है बहुत जाद यह दो श्पिर अपका किया नाम है मेरा नमनमीत है मनमीत किस चीज़ का काम है अब कैसा अभी अगर हम बात करें दिवाली सर्पर है बिलकुल और लोग तो दिख रहे हैं पर क्या दुकान पर काम है हमारा मेन लेडीस पर सटैची को हमारा वैसे बारा मिने काम है अगर देखा जाए दिवाली पर सबसे जदा मॉरी अटेची काफ विकता क्योंकि शादीब्या का सीजन होता और वह होता ह्दugen को लेने वाला कोई भी नहीं है क्योंकि करोना काल में लोगों की जेबे खाली हो चुकी हैं और यहां पर अभी सदवजार में इतनी चोरी जराई और इतनी जेब कटिंग गया है कि मला जो खृदने भी आता है उसकी भी जेब करदाती है तो गरा काहां से लेगा तो देखा है जैसा कि मनमीत बता रहे हैं और सबसे बड़ी बात यह है कि कोरोना संकट में अगर कोई सबसे ज्यादा परेशान हुआ है तो वह वैपारी और मध्यमवर्क के लोग हैं यह आप दुकाने देख सकते हैं यहां पर यह अटेचियों का और लेडी पर्स जो लेडी पर्स है उनका काम होता है और अगर आप इस साइट देखेंगे तो यहांपर आप देख सकते हैं फैबरिक का काम है और यह stival आत यहां पर देख सकते हैं लेडी सामान शारा लेकिन कोरोना संकट के दवरान जो बाजार के हालात हैं वो बिलकुल बदले हुए दिखाई दे रहे हैं सदर बाजार सबसे पुरानी मार्केट्स में से एक मार्केट है और आप यहां पर अभी भी देख सकते हैं कि दुकाने सजी जरूर हैं समान लोगों ने डाला है लेकिन समान जो है वो बिक बिलकुल भी न कौन से बिक नहीं रहा है क्याना में अपका है तो चानीज लाइटों की दिमांड है या फिर लोगों की हिंदुस्तान और चीन का विवाद चल रहा है उसकी वजहे से आप जो यह लाइटों को बुजनस लगाई रहे हैं वाकि जो इतना पिछले साल का था क्राउड वो प्राउड नहीं नहीं आ रही है जो देख सकते हैं आप चाइना की यह जो लाइट रंग भिरंगी घर पर दिवाली पर आदमी लगाते हैं घर काफी खूब सूरत लगता है लेकिन अब बड़ी बात यह है कि इन लाइट्स की जो डिमांड है वो भी कम हो गई है क्योंकि जिस तरह से सीमा पर हिंदुस्तान और चाइना के बीच जो विवाद है वो लगातार बढ़ता जा रहा है और ऐसे में जो लोग भी अब यहां पर पहुंच रहे हैं तो साफ तोर से वो लोग पहले दुकानदार से यह पूछ रहे हैं कि जो यह लाइटे हैं वो चाइना की है या फिर इंडिया की है तो ऐसे में इन लाइटों की जो सेल है वो भी कम हो गई है तो कुल मिलाकर जो बाजार पर एक बड़ा असर देखने क को मिल रही है लेकिन कहसे हैं कि लोगों की पास कह सकते हैं कि The achievement now के बीच उनकी पाक्ट पर जो असर पड़ा है उससे कहीं नहीं लोग जो है एक बजट करकर ही मार्केट में कुछ रहे हैं सुट्ट किसी का बजट अगर पिछली दिवाली की बात करें तो दस हजार था तो इस बार वो वेक्ती दो से तीन हजार का ही बजट लेकर चल रहा है कि उसको इतने ही खर्च करने है कोरोना संकट में हमेरे साथ और भी लोग है क्या नम है आपका जमशे सिद्धिगी आपका किस चीच का बिजनेस है अब इलेक्टिकल अपनाइ पहले कि अगर हम बात करें तो पहले कितने आपके पास आती है थी लेकिन मारकेट ने थोड़ी चहल कदमी जरूर है उर यह कं में है अपसे डिमांड से बहूं कर रहा है कर रहा है भी तो ऊड़ hands थोड़ी उनको कम रेट की चाहिए है थोड़ा बहुत जो से और लोग है उस जोने बाटने गिफ अगरा बाटने हैं उसके लिए कहते हैं जो पिछले बार 500 का जिसका बेट तर उसका बजट जो है दो सो रुपय का लेकिन उसमें भी उनको थोड़ी सी प्रॉब्लम हो रही है खबरों के निश्पक्ष विश्लेशन के लिए सब्सक्राइब करें जनतन्तर टीवी एंड प्रेस दा बेल आइकन नेवर मिस एनी अपडेट